तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यह एक wire cutter है जो कि हर इलेक्ट्रीशियन के पास होता ही है। और इस wire cutter को आप देख सकते हैं, इसका स्प्रिंग टूट चुका है, इसका धार भी चला गया है और इसका हालत भी कबाड़ जैसा हो चुका है। और इस कंडीशन में 99% लोग इसे फेंक ही देंगे। लेकिन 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 इस video को देखने के बाद कोई भी इंसान पुराने खराब wire cutter को फेंकने के बारे में नहीं सोचेंगे, क्योंकि इस video में मैं आप लोगों को पूरी तरह से खराब wire cutter को फिर से नया जैसे बनाकर दिखाने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल mechanical search. तो चलो तो video को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों वैसे तो wire cutter 50-60 रुपए में मिल जाता है, तो नया लेना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन किसी भी चीज़ का repair के बारे में जानना एक बड़ी बात होता है, चाहे वह छोटी सी छोटी चीज़ क्यों ना हो। और दोस्तों ये जो repair करने का काम होता है, छोटी सी चीज़ हो चाहे बड़ी चीज़, या एक प्रकार का कला ही होता है। और मैं यह मानता हूँ कि ये जो कला है वह हर किसी के पास होना ही चाहिए। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो cutter का स्प्रिंग है वह टूट चुका है। तो हम क्या करेंगे, इस टूटे हुए पार्ट को पहले बाहर निकालेंगे, क्योंकि हम इसमें एक नया स्प्रिंग बनाकर तैयार करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक छत्ते का तार लेना है, यानी कि जो अम्ब्रेला का स्टिक होता है ना, उसे आपको यहाँ पर यूज़ करना है, क्योंकि यह लचीला होता है। इस तरह से आप देख सकते हैं लचीला होता है, इस कारण से आप इसको स्प्रिंग के रूप में यहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। इससे पहले दोस्तों हम क्या करेंगे, इसका जो हालत ख़राब हो चुका है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसको हम पहले ठीक करेंगे, क्योंकि इसका ये जो एक साइड है वह मुड़ चुका है। तो इसको हम प्लायर की सहायता से ना इस तरह से सीधा करके इसको अच्छे से करेंगे, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें जंक लगा हुआ है जो कि पुराना हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसका जो जंक लगा हुआ उसको हम घिस कर इसको क्लीन करेंगे, नए जैसे बनाएंगे। तो इसके लिए आपको इस तरह का फाइल की आवश्यकता होगा। इससे हम यहाँ पर घिस कर जितना हो सकेगा हम इसको घिस कर नए जैसे बनाने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसको घिस कर नए जैसे तैयार कर दिया है और साथ ही हमने इसमें धार भी लगा दिया है। अब धार कैसे लगाना है आप समझिएगा, मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आप धार लगाइएगा तो फाइल से तो इस तरह से आपको सीधे सीधे घिसना है, हल्की हल्की, ठीक है। और उसके बाद आपको एक साइड से ही धार करना है, जैसे कि आपको इस तरह से साइड धार करना है ना, तो आपको बराबर नहीं खींचना है, आपको एक साइड धार करना है, यानी कि पीछे की ओर आपको ढलान रखना है। इस तरह से आपको टेढ़ा करके फाइल को आपको एक ही साइड से धार करना है, आपको दोनों तरफ से ढलान नहीं करना, ठीक है। तो इस तरह से हमने धार कर दिया है और इसी तरह से आपको धार लगाना है। अगर काम नहीं कर रहा है, काटने में कट नहीं रहा है तो, तो इस तरह से हमारा जो ये जो काम है पूरा हो चुका है। अब हम यहाँ पर इसमें स्प्रिंग तैयार करेंगे। इसके लिए आपको छत्ते की तार की आवश्यकता होगा और यहाँ पर आपको पाँच छः से सात इंच ही आवश्यकता होगा, ठीक है। और हम यहाँ पर एक सॉफ्ट ले सॉफ्ट ले लिया है साइकिल का रिंग के साथ जो लगता है उसको, क्योंकि इसका जो माथा है ना cutter का, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी मोटाई के सर्कल के आसपास ही इसका जो मोटाई है जो हमने सॉफ्ट लिया है, आप किसी प्रकार के डंडे का यूज़ कर सकते हैं। और आपको क्या करना है, इस तरह से जो तार है उसको एक राउंड मोड़ देना है, ठीक इसी प्रकार से। जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपको इसी प्रकार से मोड़ना है। इसके बाद हम नाप लेंगे, तो आपको इस सर्कल को इस कटर के माथे के सेंटर में रखना है और आपको यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में दो होल देखने को मिल जाता है दोनों साइड में, ठीक है। तो उस होल में आपको फंसाना है, तो आपको क्या करना है, होल से आपको एक सेंटीमीटर एक्स्ट्रा यहाँ पर निशान लगा देना है। और ठीक इसी प्रकार से हम इस साइड का भी होल से एक सेंटीमीटर एक्स्ट्रा यहाँ पर निशान लगा देंगे, क्योंकि हम यहाँ पर जो दोनों निशान लगाए उसको हम यहाँ पर से तोड़ेंगे, कट करेंगे। आप देख सकते हैं दोनों तरफ ने यहाँ पर निशान लगा दिया। अब इसको प्लायर की सहायता से यहाँ पर कट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको कट कर लेना है। अब दोस्तों इसको फंसाना कैसे है आप ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। तो आपको क्या करना है, ये जो स्प्रिंग हमने तैयार किया है आप देख सकते हैं काफ़ी लचीला है, ठीक है। इस तरह से आपको बीचों बीच रखना है और यहाँ पर आपको जो एक एक सेंटीमीटर एक्स्ट्रा हमने कट किए थे ना, आपको दोनों साइड से एक ही तरफ आपको मोड़ देना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आप किसी भी तरफ मोड़े, एक ही साइड दोनों को मोड़ना है। अब इस तरह से जो मोड़े हुए भाग है उसको दोनों होल में इस तरह से फंसाना है। तो आप देख पा रहे हैं किस तरह से मैं फंसा रहा हूँ यहाँ पर, इस तरह से आपको फंसाना है। और दोस्तों फंसाने से ही काम नहीं चलेगा, आपको यहाँ पर फिक्स भी करना है इसे, क्योंकि ऐसे में तो निकल जाएगा। तो आपको इसमें परमानेंटली यहाँ पर फिक्स करना है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से रिवर्स हो रहा है। तो इस तरह से आप स्प्रिंग बना सकते हैं। तो चलिए हम इसको यहाँ पर फिक्स करते हैं ताकि यह जो स्प्रिंग है वह बाहर ना निकले। तो आपको क्या करना है, आपको हथौड़े की सहायता से अंदर की तरफ से, यानी कि अंदर की साइड दोनों तरफ से आपको ठोक कर मोड़ देना है। तो इस तरह से आप फिक्स हो चुका है, कभी नहीं निकलेगा जब आप जब तक आप निकालना ना चाहे, ठीक है। तो फाइनली दोस्तों हमारा जो कटर था वह तैयार हो चुका है। पहले क्या था आपने देखा था, अब क्या हो चुका है आप देख रहे हैं। तो हम यहाँ पर टेस्ट करते हैं इसका, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसमें आसानी से कट वायर कट किया जा रहा है। दोस्तों यह कॉपर का तार है एक एम एम का, तो आप देख सकते हैं किस तरह से आसानी से इसमें कट हो जा रहा है। तो चलिए हम आपको छील कर भी दिखाते हैं वायर को। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हम इसको छील कर दिखाने वाले हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें आसानी से एक वायर को छीला भी जा रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो पुराने कटर है उसको फेंकिएगा नहीं, आप इस तरह से थोड़े से मेहनत से आप पुराने कटर को नए जैसे बना सकते हैं। तो चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।